नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं तुला लग्न के बारहों भाव में देवगुरु बृहस्पति के प्रभाव को लेकर। अब तक हमारी बातचीत मेष लग्न से लेकर कन्या लग्न पर्यंत बारहों भाव में देवगुरु के प्रभाव को लेकर के हो चुकी है। तुला लग्न में देवगुरु सर्वथा कारक नहीं है, लेकिन ये किस प्रकार का प्रभाव इस लग्न में करेंगे, एक एक करके इनके प्रभावों को हम इस लग्न में जानेंगे। कार्यक्रम प्रारंभ करूं उससे पूर्व एक प्रश्न ले लेता हूं। यह प्रश्न है संगीता चौधरी जी का। इन्होंने पूछा है कि आपको मैंने कहते सुना कि कुंडली के अष्टम स्थान में शनि हो तो जीवन पर्यंत संघर्ष करना होता है। मेरे पति की कुंडली में अष्टम स्थान में शनि बैठे हुए हैं, तो क्या उनको आजीवन संघर्ष ही करना करते रहना पड़ेगा, क्योंकि वो अभी भी लगातार उनका संघर्ष जारी है। देखिए, मैं आपको एक बात बता देता हूं, सभी दर्शकों को बता देता हूं कि कुंडली के अष्टम स्थान में यदि शनि अपना संबंध बना लें, शनि का संबंध कुंडली के अष्टम स्थान से हो जाए, तो सीधी सी बात है कि वहां बैठे शनि की तीसरी दृष्टि कर्म स्थान पर पड़ती है और कर्म स्थान पड़ने पड़ने कर्म स्थान पर पड़ने के कारण वो विच्छेदात्मक ग्रह हैं और जैसे ही दृष्टि डालते हैं कर्म स्थान पर, कार्य क्षेत्र में लगातार परेशानी आने लगती है। हालांकि एक बात आपको बता दूं, शनि जहां बैठते हैं उस भाव की वृद्धि करते हैं और फलस्वरूप अष्टम स्थान में बैठकर वो जातक की आयु को बढ़ा देते हैं, यानी आयु की तो वृद्धि कर देते हैं, लेकिन हां थोड़ा संघर्ष अवश्य बढ़ा देते हैं कर्म स्थान पर अपनी तीसरी तीसरी दृष्टि डाल करके। हनुमान जी की आराधना करने के लिए अपने पति को बोलिए, निश्चय ही हनुमान जी की आराधना से शनिदेव श्रेष्ठ प्रभाव देने लगते हैं। प्रिय दर्शकों, आ जाइए तुला लग्न पर। प्रायः तुला लग्न में देवगुरु को मारक कहा जाता है। मैं यहां पर आप लोगों से एक बात पूछना चाहता हूं कि मारक अगर देवगुरु तुला लग्न में है तो सबसे पहले विचारणीय तथ्य होगा कि क्या फिर तुला लग्न के जातकों को संतति उत्पन्न नहीं होती? क्या तुला लग्न के जातकों को ज्ञान का सुख नहीं मिलता? क्या तुला लग्न के जातकों का विवाह नहीं होता? क्या तुला लग्न की स्त्रियां स्त्रियां पति सुख नहीं ले पाती? अगर ये मारक हैं तब तो इनसे संबंधित जो इनका कारकत्व है जिन जिन क्षेत्रों में, उसमें आपको सुख कमजोर हो जाना चाहिए। ऐसा नहीं है। फिर कोई भी ग्रह मारक नहीं, अकारक हो सकता है, भाव मारक होते हैं। कुंडली का अष्टम स्थान, यहां से मृत्यु का विचार करते हैं, इसीलिए यह मारक भाव कहा गया। इसके बाद आठवें से आठवां, अब यहां भी जरा दो बातें विचार रखिएगा कि मारकत्व के नाम पर द्वितीय भाव और सप्तम भाव को देखा जाता है। क्यों देखा जाता है, इसे सामान्य तरीके से मैंने आपको बताया था, लेकिन आज ज्योतिषीय तरीके से भी बता देता हूं, याद रखिए। कुंडली का यह अष्टम स्थान आठवें से आठवां होने के कारण कुंडली का पराक्रम भाव भी इसी के समान फल देने वाला हो जाता है। अगर मृत्यु का विचार कर रहे हैं तो केवल यहां से नहीं, यहां से भी करेंगे। अगर आयु का विचार कर रहे हैं तो केवल यहां से नहीं, यहां से भी करेंगे। अब जरा गौर करिए, इससे सप्तम भाव बारहवां हो जाने के कारण, इस भाव से सप्तम भाव बारहवां भाव हो जाने के कारण इसे भी सामान्य मारक कहते हैं, और इससे ये भाव बारहवां हो जाने के कारण इसे भी मारक की गणना में ले लिया जाता है। अब जैसा कि मैंने कहा भाव मारक हो सकता है, ग्रह नहीं। ग्रह कभी मारक नहीं होते। तो जैसा कि मैंने कहा कि देवगुरु तुला लग्न वालों को बहुत देते हैं, खूब देते हैं, लेकिन कब अकारकत्व को प्राप्त करते हैं? जब वो किसी ऐसे भाव में बैठे हो, क्योंकि इस लग्न में उनका प्रभुत्व बहुत कम है, और जब वो किसी ऐसे भाव में बैठ जाएं जहां बैठने से वो अपना श्रेष्ठ प्रभाव जातक को नहीं दे सकते, उसी अवस्था में उनका अकारकत्व जातक को देखने को मिलता है। फिर उस अवस्था में चाहे संतान का सुख, संतान से सुख, ज्ञान का सुख, ज्ञान से सुख, बड़े भाई का सुख, बड़े लोगों का सुख, भूमि भवन, बड़ी बड़ी चीजों का सुख उसमें कमी ले आ देते हैं। लेकिन इसका ये कतई मतलब ना समझा जाए कि ये केवल और केवल नुकसान करते हैं, वरन मैं ये कहना चाहता हूं कि देवगुरु तो नुकसान करते ही नहीं हैं, बस परिस्थितियां थोड़ी भिन्न हो और ये ऐसे भाव से संबंध रखें जहां इनका बलाबल कम होता हो तो रिजल्ट थोड़ा न्यून आता है। यदि आप तुला लग्न के हैं तो तुला लग्न के जातकों का स्वभाव सामंजस्य, हंसमुख प्रवृत्ति, ऐसे लोग उच्च कोटि के अभिनेता होते हैं। अभिनय का गुण इनसे बेहतर किसी के अंदर नहीं होता। सीधी सी बात है कि बैलेंस करने की जो क्षमता इन लग, लग्न के, इस लग्न के जो जातकों में है वो किसी में नहीं होती। और लग्न में आकर के बैठ जाए देवगुरु तो निश्चय ही वो प्रभावशाली होंगे। लेकिन जरा गौर करिए, वो षष्ठम स्थान और साथ ही साथ पराक्रम के मालिक हैं। तुला लग्न के जातक मुस्कान से ही जग जीतने वाले होते हैं, लेकिन लग्नगत गुरु हो जाएं तो वो मुस्कान बड़ा गंभीर हो जाएगी, रहस्यमयी हो जाएगी और ज्ञान वाली हो जाएगी। यानी उस मुस्कान में भी सामने वाले को सोचना पड़ेगा कि ये मुस्कान मेरे हंसी के लिए था, मेरे भले के लिए था या किस लिए था, अगर लग्न से देवगुरु का संबंध हो जाए। अब यहां जरा गौर करिए, आप जानते हैं तुला राशि ये विषम राशि है, जीरो से लेकर के छह अंशों तक यहां पर देवगुरु बाल अवस्था में होंगे। अब इस लग्न में आकर के बैठे हैं तो जैसा कि मैंने कहा सर्वथा यहां कारक नहीं है। अगर वो शुक्र के साथ तात्कालिक मित्रता में नहीं है तब तो फिर थोड़ा सा कष्ट, जैसा कि मैंने कहा इस लग्न में वो सर्वथा अकारक हैं और कुछ विशेष परिस्थिति बनी तो उनका जो रिजल्ट है वो कमजोर आपको मिलेगा। लेकिन अगर परिस्थिति श्रेष्ठ रहती है, यहां पर तात्कालिक मित्रता में होते हैं, समभाव में हो जाएंगे और समभाव में होने के बाद निश्चय ही आपके जीवन काल में थोड़ी परेशानी हो सकती है, जैसे ऋण से आपको परेशानी हो सकती है, रोग और रिपु भी आपको परेशान करेंगे। लेकिन एक बात आपको बता दूं कि देवगुरु लग्न में है तो आपका व्यक्तित्व ऐसा होगा कि चाहे वो ऋण लेने वाला हो, ऋण देने वाला हो या शत्रु, सब आपके सामने आकर के शांत हो जाएंगे, सब आपके पास आकर के मौन हो जाएंगे। तो ये प्लस पॉइंट यहां पर हो जाएगा। अब यहां पर बैठ करके देवगुरु अगर वक्री होते हैं, श्रेष्ठ लाभ देने वाले होंगे। मृत हो जाते हैं, आपको इनके रत्न की आवश्यकता नहीं है, रत्न धारण न करें। अगर वो इस कुंडली में यहां पर बैठकर अस्त हो जाते हैं तो रिजल्ट बड़ा कमजोर हो जाएगा। सीधी सी बात है, अस्त करने वाला ग्रह भी सूर्य बनेंगे, जो कि लग्न में ही नीच राशि के होंगे और लग्नगत सूर्य नीच के हो जाते हैं तो जातक को नेत्र संबंधी कष्ट देने लगेंगे, यानी कि यह समस्या ज्यादा विकट हो जाएगी अगर यहां पर बैठ करके कुंडली में गुरु अस्त हो जाते हैं। यहां बैठे देवगुरु अपनी पांचवी दृष्टि से ज्ञान भाव और संतान भाव को देखेंगे, सम होकर के देखते हैं, ज्ञान और संतान का संपूर्ण सुख देंगे, दाम्पत्य का संपूर्ण सुख देंगे और भाग्य का संपूर्ण सुख देंगे। अगर यहां पर वो अस्त हो जाते हैं तो इनका रिजल्ट आपको बहुत कम मिल पाएगा। अगर वो मृत हो जाते हैं तो इन भावों का रिजल्ट बहुत कम मिल पाएगा। और अगर वो तात्कालिक शत्रुता में आ जाते हैं तो दाम्पत्य दाम्पत्य जीवन में भी समस्या, भाग्य से संबंधित सुखों में भी समस्या और संतान और ज्ञान, इन दोनों क्षेत्रों से भी संबंधित समस्या आपको देखने को मिलेगी। अब आ जाइए कुंडली के धन भाव में। अगर यहां पर आकर के बैठे हैं देवगुरु तो भाव नाश करते हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं, धन इकट्ठा नहीं होने देते, और जैसा कि इस लग्न में वो सर्वथा कारक नहीं होते। मंगल की राशि में आकर के बैठे हैं, अपने मित्र की राशि में आकर के बैठे हैं। एक बात तो तय करना चाहूंगा कि हमेशा याद रखिए कि जो भी सूत्र आपको ज्योतिष के बताया जाता है, मैं भी बताता हूं, उन सूत्रों को याद करते समय इतना ध्यान रखना है कि ग्रह की स्थिति बहुत मायने रखती है, उसकी प्लेसमेंट बहुत मायने रखती है। कोई भी सूत्र आप एकाएक ग्रह पर लागू न करें, अन्यथा उसका संपूर्ण प्रभाव आप नहीं जान पाएंगे। अब जरा विचार करिए, मंगल की राशि में बैठे हुए हैं देवगुरु, मित्र राशि में आकर के बैठे हैं, अकेले होने पर यह भाव नाश करते हैं। अगर कोई ग्रह है, भावनाश वाली कोई बात नहीं, लेकिन अगर अकेले होते हैं तब क्या होगा? तो उस अवस्था में आपको धन की कमी नहीं होगी, लेकिन हां यह जरूर कहूंगा कि जातक को ऋण में डाल देंगे, पैसे आएंगे लेकिन सर्वथा ऋण में जाते रहेंगे, इसके चलते जातक परेशान रहेगा। लेकिन इसका यह मतलब कतई ना निकाला जाए कि जातक के पास धन ही नहीं होने देंगे। अब यहां पर बैठ करके वो मृत हो जाते हैं तो भी मैं कहूंगा रत्न धारण से बचने की ही आवश्यकता है। इस लग्न में आप इनका रत्न धारण न करें, इसके जगह आप देवगुरु की आराधना करके इनको बलाबल दीजिए, क्योंकि संचित धन सबको चाहिए होता है। तो आप देवगुरु की आराधना करके, इनके मंत्र को जप करके, मंदिर इत्यादि जाकर के, देवालय जाकर के अपने देवगुरु को बलवान बना सकते हैं। यहां पर बैठ करके अगर वो वक्री हो जाते हैं तो रिजल्ट में न्यूनता आ जाएगी, पुनः धन संचय की स्थिति कमजोर होने वाली है। और यहां पर बैठ करके वो अगर अस्त हो जाते हैं, मृत हो जाते हैं, तब कैसा प्रभाव? तो अस्त होने की अवस्था में जहां जहां दृष्टि होगी, मृत होने की अवस्था में जहां जहां दृष्टि होगी, उन उस भाव के प्रभाव में न्यूनता आएगी। लेकिन अब जरा गौर करिए, अस्त होते हैं तो क्या होगा? तो अस्त किसके कारण होंगे? तो लाभेश के कारण। लाभेश आकर के धन भाव में बैठेंगे तो महाधनी योग हो जाएगा। उस अवस्था में अगर अस्त भी होते हैं, आपकी कुंडली में गुरु सूर्य की युति तुला लग्न में द्वितीय भाव में बनी है, तो कुछ चीजों का जरा ख्याल कर लीजिए। पेट संबंधित शिकायत आपको हो सकती है, ब्लड प्रेशर, नेत्र से संबंधित शिकायत हो सकती है, लेकिन धन की कमी नहीं होगी। यहां पर बैठे हैं देवगुरु, अपनी छठवीं दृष्टि, माफ करिएगा पांचवी दृष्टि रोग रिपुर्ण छठवें भाव पर डालेंगे, अष्टम भाव पर और कर्म भाव पर उच्च उच्च दृष्टि डालेंगे। तो यहां से बैठ करके जो अपने घर को देखेंगे तो रोग रिपु ऋण, क्योंकि अपने भाव को देखेंगे तो भाव से संबंधित प्रभाव में जो समस्याएं हैं उसका समन करेंगे, क्योंकि अपने घर को देखकर उसका नुकसान वो कतई नहीं होने देंगे। लेकिन ये देख लेना है कि कैसी स्थिति है, वक्री तो नहीं है। अस्त और मृत में आपको इनका संपूर्ण लाभ मिलेगा, चाहे दृष्टि यहां हो चाहे दृष्टि यहां। पराक्रम भाव में आ जाइए। यदि आपकी जन्म कुंडली में पराक्रम भाव में आकर के बैठे हैं देवगुरु स्वगृही हो जाएंगे। तुला लग्न में सर्वथा कारक नहीं होते, लेकिन आकर के पराक्रम भाव में बैठे हैं तो सीधी सी बात है कि पराक्रम का संपूर्ण लाभ आपको प्राप्त होगा। आपको पराक्रमी तो ये बना करके रहेंगे, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। लेकिन छोटे भाई बहनों का संबंध ठीक नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि ये षष्ठेश भी हैं और षष्ठेश होकर के पराक्रम भाव में जाकर के बैठे हैं। अब जरा गौर करिए, मैं यहां पर एक बात बताना चाहता हूं कि यहां पर पराक्रम भाव में स्वगृही होकर के बैठे हैं तो क्या स्वगृही होकर के अपने घर को नुकसान पहुंचाएंगे, अपने छोटे भाई बहनों को कष्ट पहुंचाएंगे? नहीं, ये कष्ट तब बढ़ जाएगा जब ये देवगुरु पीड़ित हो जाए। कैसे? जैसे इन पर राहु की दृष्टि हो जाए, राहु इत्यादि की दृष्टि होने की अवस्था में देवगुरु पीड़ित होंगे और तब छोटे भाई बहनों के सुखों में कमी हो जाएगी। अब जरा गौर करिए, राहु इन्हीं के साथ आकर के बैठ जाता है तो क्या नुकसान होगा? तो मैं कहूंगा कोई नुकसान नहीं ज्यादा होने वाला है, क्योंकि राहु देवगुरु की राशि में बैठ करके राहु का स्वरूप ग्रहण करेंगे और साथ ही साथ चांडाल योग बना करके देवगुरु का ही वो प्रभाव देंगे और पराक्रम भाव में बैठ करके आपको नुकसान राहु नहीं करते, वरन अति विशिष्ट कारक होते हैं। तो यहां पर चांडाल योग भी हो तो ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है। गुरु को बलवान बनाने के लिए दूसरा कुछ मत करिए, रत्न धारण मत करिए, आप देवालय जाइए, मंदिर जाइए, ज्यादा फायदा आपको होगा। यहां पर गुरु अगर वक्री हो जाते हैं प्रभाव में न्यूनता आ जाएगी, अस्त हो जाते हैं तो धनेश लाभेश आकर के पराक्रम में बैठेंगे, अस्त होने की अवस्था में भी जातक को लाभ की कमी नहीं, क्योंकि यहां पर बैठ करके दोनों की दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ेगी तो भाग्य का भी सुख जीवन काल में संपूर्ण प्राप्त होता रहेगा। और वैसे भी सूर्य का संबंध यहां से हो जाए तो जातक पराक्रमी तो अवश्य होता है। यहां बैठे देवगुरु मेष राशि पर यानी सप्तम भाव पर दृष्टि डालेंगे तो दाम्पत्य सुख संपूर्ण आपको देंगे, आपके दाम्पत्य जीवन को श्रेष्ठ बना करके ही रखेंगे, उसमें कहीं कोई कमी नहीं होगी। यहां बैठे देवगुरु अपनी नौवीं दृष्टि लाभ भाव पर देंगे, अस्त होते हैं तो श्रेष्ठ, आप उससे टेंशन मत लीजिए, आपको रिजल्ट मिलेगा। मृत होते हैं तो प्रभाव शून्य हो जाएगा, फिर उस अवस्था में इनको बलाबल के लिए रत्न की जगह देवालय जाइएगा। अब आ जाइए कुंडली के सुख भाव में। यदि आपकी जन्म कुंडली में सुख भाव में बैठे हैं देवगुरु तो कैसा प्रभाव देंगे? सीधी सी बात है, रोग रिपुर्ण और पराक्रम भाव के मालिक आकर के कुंडली में बैठे हुए हैं सुख भाव में, घर में कलह का वातावरण बन सकता है, घर में तनाव की स्थिति उत्पन्न होगी और ये सब आपके कारण होगा क्योंकि देवगुरु यहां पर नीच राशि में आकर के बैठे हुए हैं। सीधी सी बात है, नीचत्व तो इनका भंग होता हो तब तो कोई ज्यादा दिक्कत नहीं, क्योंकि इनकी दृष्टि उच्च की दृष्टि पड़ेगी आपकी कुंडली में कर्म स्थान में, तो कर्म में वृद्धि रखेंगे। हो सकता है आपके घर वालों की यह शिकायत हो कि आप ज्यादा घर पर समय नहीं देते, हम लोगों के साथ समय नहीं व्यतीत करते, लेकिन इसके बावजूद आप काम में इतने व्यस्त रहेंगे, आपकी संपन्नता, आपकी आर्थिक संपन्नता इतनी जबरदस्त रहेगी कि शिकायत करने वाला भी एक बार को मौन हो जाएगा। लेकिन तब जब देवगुरु का नीचत्व भंग हो जाए, पांच अंश तक ही, पांचवें अंश पर ये परमोच्च परम नीच होते हैं, परम नीच वाली अवस्था में होते हैं, लेकिन इसके बाद इनको निर्मल ही समझिए क्योंकि देवगुरु हैं, ज्ञान कभी उच्च और नीच नहीं होता। तो यहां पर अगर बैठे हुए हैं, शनि की दृष्टि कहीं से पड़ जाए नीचत्व भंग हो जाएगा, शनि केंद्र में है नीचत्व भंग हो जाएगा। तो यहां पर बैठे हैं आपकी कुंडली में देवगुरु, तो यहां से उनकी दृष्टि कहां पर पड़ेगी? तो कुंडली में रोग, मृत्यु भाव पर, साथ ही साथ कर्म स्थान पर और व्यय भाव पर। वक्री हैं, अत्यंत श्रेष्ठ लाभ की कल्पना करिए। अगर ये अस्त और मृत हैं, अस्त होने की अवस्था में भी थोड़ी सी समस्या हो जाएगी क्योंकि लाभेश आकर के बैठेंगे शनि की राशि में, शनि और सूर्य आपस में अतिशत्रु हैं। अब यहां पर अगर देवगुरु बैठे हैं तो सबसे पहले आपको देवगुरु के लिए शनि के साथ मित्रता देखनी है, तात्कालिक मित्रता है अथवा नहीं। क्यों? वैसे तो देवगुरु और शनि आपस में सम है, न शत्रु है न मित्र है, लेकिन फिर भी आपको तात्कालिक मित्रता देख लेनी है। अगर तात्कालिक मित्रता होती है तो मित्र स्थिति में, नीच राशि में होकर के भी ये रिजल्ट करेंगे। और जैसा कि मैंने कहा, केंद्र में अगर हो जाए तो आपको सर्वथा इनका श्रेष्ठ लाभ मिल जाएगा, नुकसान नहीं होगा। वक्री होने में मैंने पुनः बताया रिजल्ट बहुत बढ़िया, दृष्टि दशम पर बहुत बढ़िया, व्यय पर दृष्टि पड़ेगी तो जातक अपने घर में या गाड़ी में, भवन में, भूमि भवन वाहन पर विशेष खर्च करने वाला होगा। अब अष्टम पर दृष्टि जो गुरु की पड़ेगी तो आपके आयु को यह नुकसान सर्वथा करेंगे तब जब नीचता वाली स्थिति में हो, यानी कि शनि की दृष्टि कहीं से न पड़ रही हो, शनि का संबंध केंद्र से कहीं से न बन रहा हो, तब आपके आयु को नुकसान उठाना पड़ेगा। आ जाइए कुंडली के पंचम स्थान में, यहां पर भी देवगुरु भावनाश करते हैं। अब जरा गौर करिए कि भावनाश का शर्त क्या है, अकेले हों, अकेले होंगे भावनाश कर देंगे, अगर अकेले नहीं है भावनाश वाली कोई बात नहीं है। यहां पर आकर के बैठे हैं तो कहां पर कैसे हैं वो, तो षष्ठेश और पराक्रमेश होकर के आकर के कुंडली के संतान भाव में बैठे हैं, शनि की ही राशि में बैठे हैं, मूल त्रिकोण राशि में बैठे हैं, यहां वो अति विशिष्ट कारक हो जाते हैं। और शनि के साथ अगर तात्कालिक मित्रता में हुए तो मित्र हो जाएंगे। उस अवस्था में संतान का सुख, ज्ञान का सुख, संपूर्ण सुख, क्योंकि यहां वो अति विशिष्ट कारक भाग्य, लाभ और लग्न को देखेंगे तो संपूर्ण लाभ आपको प्राप्त करा देंगे।
तात्कालिक मित्रता में। अगर तात्कालिक शत्रुता में आ जाते हैं तब क्या होगा? तात्कालिक शत्रुता में आने की अवस्था में भाग्य के प्रभाव में थोड़ी कमी, जो रिजल्ट मिलना चाहिए, देवगुरु प्रभावों को दबाएंगे नहीं, खत्म नहीं करेंगे। याद रखिए कि उनकी दृष्टि जहां जहां पड़ेगी उस भाव से संबंधित प्रभाव को ऐसा हो कि कमजोर हो जा रहे हैं इसलिए दबा रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। फिर वो उससे संबंधित प्रभावों को संपूर्ण रूप से प्रदान नहीं करेंगे, लेकिन यहां नुकसान करेंगे। अगर वो तात्कालिक शत्रुता में आते हैं तो संतान सुख, संतान से सुख, ज्ञान सुख, ज्ञान से सुख में बहुत कमी लाएंगे। संतान का संबंध नहीं होने देंगे, संतान का आपके साथ मतभेद कराएंगे, ऐसी परेशानी वो उत्पन्न करेंगे। तो कैसी अवस्था में है ये आपको देख लेना है। अब जैसा कि मैंने बताया यहां पर बैठे हुए हैं देवगुरु, तो एक चीज आपको ये जान लेनी है कि यहां पर बैठ करके अगर वो वक्री होते हैं तो भी आप इनका रिजल्ट लगभग लगभग ठीक ले लेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अगर यहां पर बैठ करके वो मृत होते हैं तो दृष्टि का जो प्रभाव है वो बिल्कुल नगण्य हो जाएगा और इन सुखों में, यानी संतान सुख में, ज्ञान से सुख में, ज्ञान से संबंधित सुख में थोड़ी न्यूनता आ जाएगी। और वहीं अस्त हो जाते हैं तब भी मैं कहूंगा कि प्रभाव न्यून ही होगा, लेकिन लाभ में कमी कभी नहीं होगी। अब आ जाइए कुंडली के षष्ठम स्थान में, स्वगृही हो जाएंगे देवगुरु बृहस्पति। अगर आपकी जन्म कुंडली के षष्ठम भाव में बैठे हुए हैं आकर के, तो आइए देखते हैं कैसा प्रभाव देने वाले हैं। रोग, रिपु और ऋण, इस भाव के स्वामी इसी भाव में आकर के बैठे तो सीधी सी बात है इस लग्न में वो विपरीत योग लगाएंगे। प्रिय दर्शकों, जरा बड़े प्रेम से समझिए इस चीज को कि देवगुरु इस लग्न में कारक नहीं पर विपरीत योग बना रहे हैं। सीधी सी बात है, विपरीत योग यहां पर वो सर्वश्रेष्ठ विपरीत बनाएंगे। क्यों? क्योंकि जहां वो संघर्ष आपसे कराए आपको जबरदस्त rajyog दे देंगे। तो विपरीत को याद रखिए, यानी परिस्थितियां आपके विपरीत हों तो rajyog जागृत हो जाए। यहां पर बैठे देवगुरु अगर आपकी कुंडली में तो शत्रु हंता बनाएंगे आपको। यहां पर अगर कहीं से केतु उनके साथ हो जाए तो प्रबल शत्रु हंता आपको बनाएंगे। अगर यहां पर बैठे हैं देवगुरु तो रोग, रिपु, ऋण, पेट जनित रोग की शिकायतें देते हैं, लेकिन कोई घबराने की जरूरत नहीं है। रोग और ऋण भी हो, रिपु और ऋण भी हो, तो भी आपको उनसे डरने की आवश्यकता नहीं, कोई नुकसान आपको नहीं उससे होने वाला है। यहां पर अगर बैठ करके वो मृत हो जाते हैं, अस्त हो जाते हैं या वक्री हो जाते हैं, वक्री होने की अवस्था में प्रभाव न्यून, अगर वो यहां पर बैठ करके मृत हो जाते हैं तो दृष्टि, दृष्टि का जो उनका प्रभाव है वो ना के बराबर आप ले पाएंगे। और अगर वो अस्त हो जाते हैं तो दृष्टि प्रभाव तो नहीं होगा, लेकिन पुनः शत्रुहंता योग का ही निर्माण कहा जाएगा। और इस योग के कारण आपके जीवन काल में शत्रु कभी नहीं होंगे, बल्कि यूं कहूं कि आपके चतुराई पूर्ण बुद्धिमत्ता के कारण आपके शत्रु पानी मांग जाएंगे आपके सम्मुख। आ जाइए कुंडली के सप्तम स्थान में। अब ये जितने भी भावों के बारे में मैं बात कर रहा हूं, एक बात पहले बता देता हूं कि देवगुरु का रत्न इस लग्न के जातक धारण ना करें।
हर हाल में ना करें, क्योंकि जरा सोचिए, मान लीजिए आपकी कुंडली में यहां पर बैठे हैं और आपने उनका रत्न धारण किया, तो सीधी सी बात है रत्न धारण करेंगे तो ऋण रोग रिपु में बल आएगा, तो उससे संबंधित भी समस्या आपको प्राप्त होने लगेगी। एक बात। दूसरी बात, जब जब आपके जीवन काल में देवगुरु का प्रभाव आएगा, जब जब आपको इनकी महादशा आएगी, एक बात याद रखना है कि सबसे पहले आपको उसका अच्छा प्रभाव मिलेगा, बाद में बुरा प्रभाव मिलेगा। इस बात का हमेशा ख्याल रखिएगा कि यहां पर आपके पराक्रम की वृद्धि वो कराएंगे आ, आने वाले, मान लिया जाए महादशा चल रही है सोलह साल की, तो आठ साल पराक्रम और आठ साल रोग रिपु ऋण, अंतरदशा चल रही है तो जो शुरुआती वक्त होगा वो फायदा, इसके बाद ही नुकसान। सप्तम भाव में आ जाइए, यहां पर भी आकर के देवगुरु भावनाश करते हैं तो क्या भावनाश करेंगे? याद रखिए मित्र राशि में बैठे हैं, अकेले हैं तो भावनाश की बात आएगी। पत्नी के साथ मतभेद होगा। क्यों होगा? पत्नी का स्वभाव और जैसा देखा जाए तो मेष के कारण थोड़ा उग्र होगा, चिड़चिड़ा होगा, गुस्सैल होगा। तो सीधी सी बात है कि दाम्पत्य जीवन में मतभेद की स्थिति उत्पन्न कर देते हैं। भावनाश का यह अर्थ एकदम नहीं निकालिएगा कि ये विवाह को तोड़ देंगे। यहां पर वो विवाह इस लग्न में कारक नहीं, लेकिन मित्र राशि में आकर के बैठे हैं तो सर्वथा विवाह को तोड़ दें ऐसा नहीं होगा। लेकिन अब षष्ठम भाव का मालिक आकर के सप्तम भाव में बैठा है तो मतभेद होने लगे, परेशानी होने लगे, पत्नी का स्वास्थ्य खराब न रहने लगे, दाम्पत्य का संपूर्ण सुख प्राप्त नहीं करने देते हैं। अब यहां पर बैठ करके वो वक्री होंगे तो सीधी सी बात है दाम्पत्य जीवन कमजोर होगा। यहां पर बैठ करके वो अस्त होंगे या मृत होंगे तो क्या होगा? मृत होंगे तो दृष्टि प्रभाव नहीं मिलेगा, अस्त होंगे तो क्या होगा? तो सीधी सी बात है लाभेश आकर के सप्तम स्थान में उच्च राशि में बैठेंगे। अस्त होने पर आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि केंद्र में दो दो ऐसे ग्रह बैठे हैं जिनकी दृष्टि लग्न पर पड़ने से आपके व्यक्तित्व को ये जबरदस्त जबरदस्त बना देंगे। तो अस्त होने की अवस्था में भी आप इनका संपूर्ण लाभ ले सकेंगे। तो अस्त होने की अवस्था में इनके प्रभाव को आप कमजोर मत समझिएगा। अब आपकी कुंडली चूंकि मेष लग्न की है, माफ करिएगा तुला लग्न की है, मेष राशि में यहां पर देवगुरु विषम राशि है। ये पूर्व में इधर मैं नहीं बताया हूं, इतनी बातें बता चुका हूं आप लोगों को बार बार कि याद होगी। तो यहां पर बैठे हैं देवगुरु, तो विषम राशि जीरो अंश से लेकर के छह अंश तक बाल अवस्था में किस अंश पर हैं, किस स्थिति में हैं, इसको पहले देख लीजिए। यहां बैठ करके अपनी पांचवी दृष्टि लाभ पर देखेंगे तो लाभ की कोई कमी नहीं, बल्कि पत्नी के आने के बाद लाभ बढ़ जाएगा। लग्न पर देखेंगे तो आपके व्यक्तित्व को जबरदस्त निखार देंगे और साथ ही साथ आपकी कुंडली में पराक्रम को देखेंगे तो पराक्रम में कमी नहीं होने देंगे, क्योंकि अपने ही घर को देखेंगे। वरन मैं कहूंगा कि पत्नी का सहयोग लीजिए, पत्नी का साथ लीजिए, पत्नी की बुद्धिमत्ता का उपयोग करिए, आपको श्रेष्ठ लाभ मिलेगा। आ जाइए कुंडली के अष्टम स्थान में, अगर यहां पर आकर के बैठे हैं देवगुरु बृहस्पति तो क्या ये नुकसान करेंगे? प्रिय दर्शकों, पहले तो ये विपरीत rajyog होगा। शुक्र के साथ अगर तात्कालिक मित्रता में आ जाएं तो निश्चय ही आपको इसका श्रेष्ठ लाभ, लाभ रहेगा। लेकिन विपरीत योग तो है, लेकिन अगर ये तात्कालिक शत्रुता में शुक्र के साथ आ जाते हैं तो आप पेट से इतने रोगी हो जाएंगे, कि एक सामान्य सी चीज खाकर के भी आपको पचाने में समस्या उत्पन्न होने लगेगी। पिछले कई बार से बता रहा हूं, संन्यासवत जीवन व्यतीत करिए, भोजन बिल्कुल सादा कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहां बैठ करके देवगुरु व्यय भाव को देखेंगे, धन भाव को देखेंगे और साथ ही साथ उनकी दृष्टि कहां पर पड़ेगी तो भूमि भवन वाहन, इन सुखों पर पड़ेगी। सीधी सी बात है कि यहां पर बैठ करके वो व्यय को देखेंगे तो व्यय तो कराएंगे, उसमें कोई संशय नहीं, लेकिन अगर आपका व्यय आध्यात्म की तरफ हो, आध्यात्मिक व्यय करते हैं आप तो ज्यादा बढ़िया है। सो पूजा पाठ इत्यादि चीजों में, धर्म कर्म में खर्च करिए, व्यय करिए, अच्छा होगा। अन्यथा यह बुध की राशि है, बेवजह की चीजों में ही आपके पैसे खर्च होते चले जाएंगे, बेकार की चीजों में पैसे खर्च होंगे। उससे अच्छा है कि अपने पैसे धर्मादि कार्यों में व्यस्त खर्च करिए, ज्यादा बढ़िया होगा। यहां बैठ करके जो धन भाव को देखेंगे तो धन इत्यादि का संचयन जीवन काल में होगा। भूमि भवन वाहन का भी सुख आपको ये प्रदान करेंगे, लेकिन ये सब कब? जब वो तात्कालिक मित्रता में हो तब। तात्कालिक शत्रुता की अवस्था में व्ययाधिक गलत चीजों में धन संचित नहीं होने देंगे, भूमि भवन वाहन के सुखों में कमी लाएंगे, घर है भी तो घर से दूर रहना पड़ेगा। अब यहां पर बैठ करके अगर वो वक्री हैं, रिजल्ट आपको बहुत श्रेष्ठ मिलेगा। ऑलरेडी आपको विपरीत rajyog का लाभ मिल रहा है। यहां पर बैठे हुए हैं देवगुरु और अस्त और मृत हो जाते हैं तो अस्त होने की अवस्था में भी नुकसान है, क्योंकि सूर्य साथ साथ चले आएंगे, लाभेश आकर के अष्टम स्थान में बैठ जाएं तो लाभ में कमी हो जाएगी। मृत होने की अवस्था में भी दृष्टि का कोई नुकसान और फायदा नहीं, लेकिन यहां पर वो नुकसान पहुंचाएंगे अगर तात्कालिक मित्रता में है और मृत हो जाते हैं तो, तो यहीं पर वो नुकसान पहुंचाएंगे, बाकी और कहीं नहीं। आ जाइए कुंडली के bhagy bhaw में। यहां पर वो अति विशिष्ट कारक होते हैं, मिथुन राशि में आकर के बैठे हैं, बुध की राशि में बैठे हैं, अस्त होते हैं तब भी आपको कोई नुकसान नहीं, क्योंकि लाभेश आकर के कुंडली में यहां पर बैठे हैं तो अस्त हुए हैं, तो सीधी सी बात है जीवन काल में महाधनी योग पहले तो बना, धन की कमी नहीं होने देंगे। एक दूसरा, यहां पर आकर के बैठे हैं देवगुरु बृहस्पति, वक्री हो जाते हैं तब भी आप इनका श्रेष्ठ लाभ ले लेंगे, भाग्य का साथ आपको मिलता रहेगा। यहां से उनकी दृष्टि लग्न पर पड़ेगी तो आपके व्यक्तित्व में वृद्धि कराने वाले, पराक्रम पर पड़ेगी तो पराक्रम को बढ़ाने वाले, और साथ ही साथ ज्ञान और संतान पर पड़ेगी तो इन सुखों में भी वृद्धि कराने वाले होंगे अगर ये तात्कालिक मित्रता में होते हैं। तात्कालिक शत्रुता में भी होते हैं तो इससे संबंधित प्रभाव तो वो देंगे, न्यून देंगे, कम देंगे। अब यहां पर बैठे हैं मिथुन राशि में, मिथुन राशि में बैठ करके किस अवस्था में है, किस अंश पर है, ये पहले तो देख लीजिए। बुध के साथ उनकी तात्कालिक मित्रता को देख लीजिए और इसके बाद ही आप इनके प्रभाव को निकालिए। तात्कालिक मित्रता जो नए दर्शक जुड़ते जा रहे हैं उनको तो इतना ही कहूंगा, तात्कालिक मित्रता बीसों बार बताया हुआ हूं, उसको जाकर के पीछे के कार्यक्रमों में देख लीजिएगा आप। अब यहां पर बैठे देवगुरु अपना प्रभाव जो पराक्रम भाव पर अपने ही घर पर डालेंगे तो आपको पराक्रमी बनाएंगे। छोटे भाई बहनों से भी लाभ, आपको अपने पराक्रम से भी लाभ मिलता रहेगा।
तो मैंने जैसा कहा यहां बैठे हैं तो आप इनका श्रेष्ठ लाभ ले सकते हैं। आ जाइए कुंडली में, यहां पर यहां पर एकमात्र बैठ करके तुला लग्न में हैं, लेकिन हंस योग का निर्माण करेंगे। तो सीधी सी बात है, हंस योग। कुछ लोग आपसे यह भी कहेंगे कि तुला लग्न में हंस योग नहीं बनेगा, दिमाग में ऐसी बात नहीं लाइएगा, योग तो बनेगा ही, रिजल्ट पर हम जरूर विचार कर सकते हैं कि कुछ कमी और ज्यादा हो जाए। हंस योग में होने के बावजूद आपको देवगुरु का रत्न धारण करने के लिए नहीं कहूंगा, लेकिन यहां पर बैठे हैं देवगुरु तो रिजल्ट तो आपको जबरदस्त मिलेगा, क्योंकि दशमस्थ वो कारक होते हैं। ऋण लेकर के भी आप काम करिए, जीवन काल में समस्या नहीं होगी। पराक्रमेश आकर के कर्म भाव में बैठे हैं तो जीवन काल में अपने पराक्रम से ही बुलंदी को छुएंगे, अपने पराक्रम से ही आपको सफलता मिलने वाली है। यहां पर बैठ करके धन को देखेंगे, सुख को देखेंगे और रोग रिपु ऋण को देखेंगे। सीधी सी बात है, धन की स्थिति जबरदस्त, सुख की स्थिति जबरदस्त और रोग रिपु ऋण से आपको डरने की कोई आवश्यकता नहीं। वक्री हो जाएं उस अवस्था में प्रभाव थोड़ा न्यून हो जाएगा। और यहां पर एक बात आपको बता देता हूं, धन संचयन में कमी और तो और भूमि भवन वाहन के सुखों में कमी और रोग रिपु ऋण से आपको ये परेशान कर देंगे। फिर संतान के सुखों में भी आप कमी कह सकते हैं और दाम्पत्य में भी या विवाह होने में भी समस्या कह सकते हैं। अब ये अस्त हो जाते हैं तो क्या होगा? तो अस्त हो जाते हैं तो सीधी सी बात है, चंद्र सूर्य आ जाएंगे अपने से एक घर पहले केंद्र भाव में आ जाएंगे, लेकिन सूर्य यहां पर दिग्बली हो जाएंगे। तो अस्त होने में कोई दिक्कत नहीं, मृत होने में दिक्कत है। अगर मृत हो जाते हैं रिजल्ट बड़ा न्यून हो जाएगा। तो आ जाइए अब लाभ भाव में, यहां पर बैठे देवगुरु बृहस्पति बहुत बेहतर फायदा करेंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर जो भी ग्रह आकर के बैठे प्रभाव श्रेष्ठ ही देता है। आपको कहूंगा ऋण लीजिए, जीवन काल में ऋण से आपको कोई नुकसान नहीं है। ऋण देना नहीं, क्योंकि ऋणेश जाकर के लाभ भाव में बैठे हैं तो ऋण लेकर के आपको फायदा ही फायदा मिलने वाला है। पराक्रमेश जाकर के ऋण भाव में बैठे हैं, लाभ भाव में बैठे हैं, पराक्रम करते जाइए, जीवन काल में धन की कमी कभी नहीं होगी। यहां बैठे देवगुरु अपनी दृष्टि डालेंगे कहां पर? तो कुंडली के पराक्रम भाव पर। सीधी सी बात है, अपने घर पर डालेंगे तो आपको पराक्रमी बनाएंगे, श्रेष्ठ पराक्रमी बनाएंगे, संतान सुख, ज्ञान सुख, सभी सुख को देने वाले होंगे, दाम्पत्य को बचाने वाले होंगे। अस्त हो जाते हैं तब भी आप इनका रिजल्ट बेहतर लेंगे, धन की कमी जीवन काल में नहीं होगी। मृत हो जाते हैं तब भी लाभ में कोई समस्या नहीं, लेकिन दृष्टि का सुख कम मिलेगा। वक्री हो जाते हैं तब रिजल्ट बहुत कमजोर हो जाएगा, श्रेष्ठ रिजल्ट इनका नहीं ले पाएंगे आप। सूर्य के साथ ये श्रेष्ठ रिजल्ट ही यहां पर देंगे, अतः आप इनके श्रेष्ठ रिजल्ट को ही समझ करके चलिए। व्यय भाव में आकर के बैठ जाते हैं तो सबसे पहले तो आपको देख लेना है कि बुध के साथ इनकी तात्कालिक मित्रता बनती है अथवा नहीं। अगर तात्कालिक मित्रता नहीं बनती तब तो आपको व्ययाधिक्य के कारण परेशान होना पड़ेगा, पैसे गलत कामों में जाने लगेंगे, बेवजह की चीजों में जाने लगेंगे, जिसके फलस्वरूप आपको परेशानी होगी। यहां बैठे देवगुरु भूमि भवन वाहन सुख पर, रोग रिपुऋण पर और अष्टम पर दृष्टि डालेंगे। अगर तात्कालिक मित्रता में है तो भूमि भवन वाहन का सुख, रोग रिपुऋण से कोई डरने की बात नहीं, आयु की वृद्धि। तात्कालिक शत्रुता में आ जाते हैं, भूमि भवन वाहन के सुखों में कमी क्योंकि नीच राशि पर नीच दृष्टि पड़ रही है, रोग रिपुऋण के कारण परेशान और साथ ही साथ आयु में भी परेशानी उत्पन्न होने लगेगी, यानी स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी होने लगेगी। लेकिन चूंकि यह विपरीत rajyog है और अपने ही घर को देखेंगे गुरु, तो एक बात शास्त्र साफ साफ कहता है कि अपने भाव की वो वृद्धि करेंगे, तो क्या रोग रिपु ऋण की वृद्धि करेंगे? नहीं, बुराइयों की वृद्धि ग्रह नहीं करेगा, उसकी अच्छाइयों की वृद्धि करेगा। उस भाव से संबंधित जो अच्छाइयां हैं, यानी रोग दिया उन्होंने तो उससे शांति आपको देंगे, रिपु दिया आपको, रिपु भी कैसे, तो आपके सामने घुटने टेकने वाले, ऋण दिया तो भी डरने की जरूरत नहीं, ऋण से कोई नुकसान आपको नहीं होगा। यानी एक बात आप लोगों को बता देता हूं कि अगर यहां पर बैठे हैं देवगुरु तो सर्वथा इनका नुकसान नहीं समझ लिया जाए। अस्त हो जाते हैं तो सीधी सी बात है, लाभेश जाकर के व्यय में बैठेंगे तो उससे कोई ज्यादा दिक्कत नहीं, आय होगी लेकिन व्यय लगातार बनी रहेगी। अब मृत हो जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, आपको इनके रत्न की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वक्री हो जाते हैं, बहुत श्रेष्ठ रिजल्ट आपको मिलेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं। प्रिय दर्शकों, तुला लग्न के बारहों भाव में देवगुरु बृहस्पति के प्रभाव को मैंने आपको बताया, थोड़ी जल्दबाजी में बताया क्योंकि इसमें आज मैंने दो तीन चीजों को छोड़ दिया, एक ही बात बार बार, तात्कालिक मित्रता, और साथ ही साथ मैं किस भाव में सम और विषम होते हैं ये आज मैंने नहीं बताया, क्योंकि अब लगातार बताने से वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा था। तो पूर्व में इतना बता दिया हूं कि आप लोगों को याद रहा होगा, जिन लोगों ने लगातार देखा है सबको याद होगा, जो नहीं देखे हैं वो देख लें, उनको पता चल जाएगा। अब यहां बता दूं, तुला लग्न के जातकों को देवगुरु का रत्न धारण नहीं करना चाहिए, इससे बचना चाहिए। देवगुरु को ठीक रखने के लिए, इनका श्रेष्ठ लाभ लेने के लिए सबसे बेहतर उपाय है देवालय जाना। देवालय जाने से देवगुरु बहुत श्रेष्ठ लाभ देते हैं। गाहे बगाहे मंदिर में आप अपना सहयोग करते रहिए, आपको इनका श्रेष्ठ लाभ मिलता रहेगा। गुरु, ब्राह्मण इत्यादि की सेवा करने से भी, गुरु की शिक्षा, शिक्षक का सम्मान करने से भी देवगुरु श्रेष्ठ लाभ देते हैं। तो ऐसा करके आप इनका श्रेष्ठ लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। कल हम देवगुरु के प्रभाव को जानेंगे वृश्चिक लग्न में। तो इजाजत दीजिए, कल पुनः आप सबके सम्मुख हाजिर होऊंगा वृश्चिक लग्न के बारहों भाव में देवगुरु के प्रभाव को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।